हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल profit study में। तो आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर रेलवे का NFR apprenticeship का टोटल अगर बात करें तो 5636 पोस्ट पे आज से कुछ महीने पहले इसका अप्रेंटिसशिप का भर्ती का नोटिफिकेशन देखने को आया था और फाइनली बहुत सारी कैंडिडेट ने फॉर्म फिलअप भी किया था ऑल ओवर इंडिया से। अगर बात करें कि इसका रिसेंटली अपडेट अभी क्या है तो आप सभी को पता है कि तिनसुकिया का जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के रिगार्डिंग जितने भी कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड हुए थे उन सभी को ईमेल के माध्यम से इंफॉर्मेशन कर दिया गया है कि आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कब है और आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट लेके आने वाले हैं। और आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि इसका भी लेटेस्ट अपडेट ये दिया गया है कि तिनसुकिया डिवीज़न में कौन से ब्रांच से कौन से ट्रेड से कितने कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्टेड किया गया है। साथ साथ में आपका जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का शेड्यूल है उसको भी बढ़ाते हुए यहाँ प्रॉपर डिटेल, साथ में आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट लेके जाना है, ये सारा कुछ अलग से एक मेल के माध्यम से NFR railway apprentice की तरफ से रिलीज़ किया गया। बात करें कि इसके साइट पर अभी आपको कोई भी मेरिट लिस्ट या फिर तिनसुकिया का या कोई अलग डिवीज़न का देखने को नहीं आता है। आप सभी जानते हैं कि रेलवे के कुछ ऐसे डिवीज़न होते हैं जो सिर्फ ईमेल के माध्यम से कैंडिडेट से कांटेक्ट करते हैं, बाकी इनका जो ऑफिशियल साइट से है वो वहाँ पे कोई भी पब्लिकेशन नहीं किया जाता है। जैसा कि NFR का है, अभी तक कोई लिस्ट इसमें पब्लिक नहीं किया गया है, पर आप सभी जानते हैं कि तिनसुकिया का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के रिगार्डिंग मेल सेलेक्टेड कैंडिडेट को जा चुका है, पर इसमें अभी कोई भी मेरिट लिस्ट पब्लिक नहीं किया गया है। अगर हो सके आने वाले दिनों में अगर पब्लिक किया जाएगा तो हम आपको जरूर से जरूर अपडेट देने की पूरी कोशिश करेंगे। चैनल पर फर्स्ट टाइम आया तो जरूर से जरूर सब्सक्राइब करके बेल बटन को ऑन कर दीजिएगा ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचते रहे और आपसे कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट, चाहे वो रेलवे का अप्रेंटिसशिप हो, DRDO का हो, इसरो, आयुष के तमाम तरह के ऑल ओवर इंडिया में जितने भी अप्रेंटिसशिप रिलीज की जाती है विभिन्न विभिन्न ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन से, उसका नोटिफिकेशन आपसे कभी भी मिस ना हो और आप कोई भी अपडेट से वंचित ना रहें। इसके साथ साथ आपको डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक मिलेगा, जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। वहाँ भी आपको अपडेट जो, क्योंकि हर एक अपडेट का वीडियो बनाना संभव नहीं हो पाता है तो छोटे मोटे अपडेट रहते हैं, उसका अपडेट आपको हम व्हाट्सएप ग्रुप पर दे देते हैं। आपके जैसे और भी बहुत सारे कैंडिडेट ऑलरेडी व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन है। तो चलिए जो हम अपडेट आया है उसका सिर्फ आपको नोटिस पे लेके चलते हैं और वहाँ पे जो डिटेल बताया गया है वो आज की इस वीडियो में हम फुल्ली कवर करते हैं। देखिए इस तरह का जो नोटिफिकेशन है आपका नॉर्थ फ्रंटियर रेलवे की तरफ से रिलीज़ किया गया है, जो आपका डिब्रूगढ़ की तरफ से रिलीज़ किया गया है। यहाँ पे देखिए north frontier railway mechanical workshop जो 14 तारीख का डेट में इस कैंडिडेट को ईमेल के माध्यम से इन्फॉर्म किया गया है। एक एक करके सारे डिवीजन का आपको सारे यूनिट का धीरे धीरे करके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के रिगार्डिंग मेल आते रहेगा। जिस भी कैंडिडेट को आता है हमारे व्हाट्सएप ग्रुप पे सेंड करिए, नहीं तो आप ऑफिशियल ईमेल आईडी पे सेंड कर सकते हैं। नोट कर लीजिए ईमेल आईडी study, सभी नोट कर लीजिए, इसी पे आपको सेंड करना है 22@gmail.com, इसी ईमेल आईडी पे आपको सेंड करना है ताकि आपके दिए हुए इन्फॉर्मेशन से हम ऑल ओवर इंडिया के जितने भी कैंडिडेट अप्लाई किए हैं पार्टिकुलर डिवीजन में सभी को इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड किया जा चुके हैं। तो चलिए अगर यहाँ पे बात करते हैं कि सब्जेक्ट में देखिए कि schedule for the document verification of act apprenticeship short listed candidate for the year of 21 22 और यहाँ पे 23 का as per the RRC/GHY notification dated 30/5/2022। Scroll करके जब हम यहाँ पे आप नीचे बढ़ोगे तो आपको यहाँ पे देखने को आएगा कि the schedule for the document verification for short listed candidate has been fixed under the। तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का जो आपका डिब्रूगढ़ की तरफ से आया था, इससे पहले हम लोगों ने तिनसुकिया का देखा, उसके बाद आपका डिब्रूगढ़ का है ये। तो एक के बाद एक यहाँ पे सारा का यहाँ पे जो मेल है वो जारी किया जा रहा है धीरे धीरे करके। उसके बाद आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में जो इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट लेके जाना है वीडियो के आगे वो भी देखेंगे। तो फाइनली देखिए अभी हम बात करते हैं कि शेड्यूल का, तो इसमें आपको टोटल 10 ट्रेड के लिए कैंडिडेट को बुलाया गया है। बात करें मैकेनिस्ट है, फिटर है, कारपेंटर है, painter, turner, electrician, welder, refrigerator and AC mechanic है, उसके बाद आपका इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक्स है और इलेक्ट्रीशियन। टोटल 847 कैंडिडेट को यहाँ पे बुलाया गया है। बात करें कि किस ट्रेड से कितने कैंडिडेट हैं, तो आप देख सकते हो सबसे ज़्यादा 300 कैंडिडेट आपके फिटर ट्रेड से बुलाए गए हैं। डेट ऑफ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का बात करते हैं तो 7 तारीख से लेकर 22 तारीख तक, सीरियल नंबर आपका 1 से लेकर 6 तक यहाँ आपको बुलाया गया है। उसके बाद अगर बात करेंगे तो 7 से लेकर 10 तारीख तक आपको 25 से 29 तारीख के बीच बुलाया गया है। सारे इसी मंथ में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कंप्लीट होंगे, मतलब 17 अक्टूबर से लेके आपका यहाँ पे 29 अक्टूबर तक डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन चलने वाला है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन चलेगा कहाँ वो देख लीजिए, तो NF railway mechanical workshop Dibrugarh Assam 10 बजे से लेकर शाम के 5 बजे तक आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन चलने वाला है। तो जिस ट्रेड में से हो आप, जिस भी रिस्पेक्टिव टाइम आपको दिया गया है, डेट दिया गया, उसी डेट पे आपको रिपोर्ट करना है NF railway mechanical workshop Dibrugarh Assam में 10 बजे से शाम के 5 बजे तक। अब सबसे इंपॉर्टेंट ये आता है कि आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में अपने साथ साथ क्या लेके जाना है। तो सबसे पहले आपको 10th का मार्कशीट लेके जाना है, साथ में आपको सर्टिफिकेट लेके जाना है। सेम उसी का आपको ITI का सेमेस्टरली मार्कशीट और आपको सर्टिफिकेट लेके जाना है। उसके बाद बात करेंगे तो PAN card plus Aadhaar card लेके जाना है। नेक्स्ट में अगर यहाँ पे हम बात करेंगे तो मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट का जिस परफॉर्मा है जो NF railway का, उसी में आपको लेके जाना है मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट। अगर नेक्स्ट का बात करते हैं तो यहाँ पे आपको कास्ट सर्टिफिकेट बनवा के लेके जाना है। ST SC OBC या फिर EW जिस भी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं, अगर आपको एज क्लेम रिजर्वेशन लेना है तो आपको सर्टिफिकेट बना के लेके जाना होगा। उसके बाद अगर बात करेंगे जब आप फॉर्म फिलअप किए होंगे तो एप्लीकेशन का जो प्रिंट रिसिप्ट मिला होगा वो आपको लेके जाना है। नेक्स्ट अगर यहाँ पे बात करें तो अगर आपने अभी तक अप्रेंटिसशिप india.gov पर अपना प्रोफाइल कंप्लीट नहीं किया है तो वहाँ पे प्रोफाइल कंप्लीट करके, मतलब नैप्स का आपको प्रोफाइल 100% कंप्लीट करने के बाद उसको आपको प्रिंट आउट करके लेके जाना है। तो इतने सारे एक दो डॉक्यूमेंट और भी है जो आपको साथ में अटैच करके लेके जाना है, और जितने भी आप डॉक्यूमेंट लेके जाएगा उसका फोटो कॉपी करा के सेल्फ अटेस्टेड करके आपको लेके जाना है। मैं बात रहा कि कास्ट सर्टिफिकेट का, तो आप सेंट्रल लेवल का होना चाहिए, ठीक है। अगर आप स्टेट लेवल का कास्ट सर्टिफिकेट लेके जाओगे तो आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो इन छोटी छोटी बातों को ख्याल करके आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में पार्टिसिपेट करना है। आपको अभी तक मेल आया या नहीं है, आप सेलेक्टेड हुए या फिर नहीं, ओवरऑल कितना परसेंटेज आपका सिलेक्शन हुआ, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।